हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं नीतीश पाठक स्वागत करता हूं आप सभी का target Adda study YouTube channel में। तो दोस्तों, SBI clerk 2021 prelims examination admit card का एक अपडेट है आप सभी के लिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है। और दोस्तों, काफ़ी सारे स्टूडेंट का क्वेरी भी आ रहा था कि सर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन कब होगा, एडमिट कार्ड कब इशू होगा। तो इन सभी सवालों का जवाब आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, इसलिए आप सभी वीडियो को पूरा और ध्यानपूर्वक देखिएगा। और दोस्तों, सबसे पहले मैं आप सभी को जो SBI clerk examination है उसके पीछे का जो सीन है वो सभी बता देता हूँ कि एसबीआई पेपर अभी कंडक्ट क्यों नहीं करा रहा है। तो सबसे पहले आपको पता होगा जो SBI clerk examination है वो क्यों पोस्टपोन हुआ था, कोरोना वायरस की वजह से। क्योंकि जब इसका पेपर था प्रीलिम्स का, उस समय केस काफ़ी ज़्यादा मात्रा में आ रहे थे और वर्तमान में क्या सिचुएशन है कि केस लगातार धीरे धीरे ख़त्म होते जा रहे हैं, कम होते जा रहे हैं और काफ़ी सारे स्टेट में लॉकडाउन खुल चुका है। कुछ ही एक ऐसे स्टेट हैं जहाँ पे लॉकडाउन अभी लगा हुआ है। इस वजह से अभी एसबीआई जो है पेपर कंडक्ट नहीं करा रही है। ऐसा तो हो नहीं सकता कि कुछ स्टेट का पेपर करा दे और कुछ स्टेट का पेपर रोक दे। तो इसलिए एसबीआई अभी इस सिचुएशन पे अपनी नज़र बनाए हुए है। और आप सभी को पता है और एसबीआई को भी पता है कि एसबीआई के पास जो टाइम है वो जून का आधा महीना जो भी बचा हुआ है वो है, और जुलाई का महीना है पेपर कंडक्ट कराने के लिए, क्योंकि अगस्त में आरआरबी अपना स्लॉट बुक कराई है, उसके बाद सितंबर में आईबीपीएस, उसके बाद एसबीआई को पीओ भी तो कराना है। तो सबसे पहले देखिए, आपको बता दूं जो पेपर है वो कब कराया जाएगा। तो जो सिचुएशन है वो धीरे धीरे नॉर्मल हो रही है और काफ़ी सारे कॉलेज वगैरह जो हैं वो और काफ़ी सारे एग्जामिनेशन जो हैं वो अब धीरे धीरे स्टार्ट होने जा रहे हैं और जुलाई से लगभग लगभग सारे कॉलेज और एग्जामिनेशन जो है स्टार्ट हो जाएंगे। तो इस बीच एसबीआई भी अपना पेपर कंडक्ट करवाएगा और उसकी पूरी कोशिश रहेगी पेपर कंडक्ट कराने की। और मैं आप सभी को बता दूं कि एसबीआई जून के लास्ट में या फिर जुलाई के फर्स्ट या सेकंड वीक में अपना पेपर कंडक्ट करवाएगा। अब क्यों कराएगा ये भी मैं आप सभी को बता देता हूँ, क्योंकि जो एसबीआई मेंस का एग्ज़ाम है वो इकतीस जून सॉरी इकतीस जुलाई को डिसाइड किया गया है शेड्यूल उसका, और उस शेड्यूल में अभी कोई छेड़छाड़ नहीं की गई है, उसके लिए कोई अपडेट नहीं है कि पेपर जो मेंस का है वो उसको भी टाला जा रहा है। तो इससे ये पता चलता है कि जो एसबीआई का एग्ज़ाम है वो एसबीआई अपने मेंस जो एग्ज़ाम का डेट डिसाइड की है उसके पहले ही कंडक्ट करवाने की पूरी कोशिश करेगी। तो इसलिए आप सभी अपनी तैयारी को पूरा अच्छे से करते रहिए, क्योंकि एसबीआई जो भी अपना काम करेगी वो काफ़ी तेज़ी से करेगी। क्योंकि आप सभी को पता होगा जो पिछली बार पिछले साल में जो आरआरबी है वो अपना पेपर कैसे कंडक्ट कर रहा था। आठ तारीख को उसने नोटिस दिया कि हम पेपर नहीं कंडक्ट करवाएंगे, फिर उसके बाद नौ तारीख को उसने एडमिट कार्ड इशू कर दिया और पेपर ग्यारह और बारह और तेरह तीन सॉरी बारह और तेरह तारीख को पेपर था। तो आप सभी इस सिचुएशन से वाकिफ़ हैं और आप सभी अपने एग्ज़ाम को काफ़ी अच्छे से तैयार करी रही है। और दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं कि हमारा एक बैंकिंग के लिए अलग यूट्यूब चैनल बना दिया गया है, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। आप वहां से उस चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, ताकि वहां पे आपको केवल बैंकिंग का मटेरियल प्रोवाइड किया जाएगा और आप सभी उससे जुड़ के अपनी तैयारी को बेहतर करिएगा। तो आप सभी को मैं आप फाइनल एक बार बता दूं, जो पेपर है वो आपका जून वीक लास्ट वीक में कंडक्ट कराया जाएगा या फिर जुलाई के फर्स्ट या फिर सेकंड वीक में कंडक्ट करवा दिया जाएगा हर हाल में, क्योंकि अभी मेंस का जो एग्जामिनेशन उसमें कोई पोस्टपोन या फिर कोई चेंजेस वगैरह नहीं है, ठीक है। और जो भी कुछ अपडेट होगी वो आपको अगले वीक में आ जाएगी या फिर एडमिट कार्ड ही आ जाएगा या फिर पेपर को पोस्टपोन करने का ही कुछ जो भी नोटिस वोटिस होगी वो आपको अगले वीक में देखने को मिल जाएगी, ठीक है। मतलब यह है कि सैटरडे के आसपास आपको जो भी इन्फॉर्मेशन है वो एसबीआई दे देगा। तो आप सभी अपनी तैयारी को बेहतर करते रहिएगा और हमारे दूसरे जो बैंकिंग चैनल है उसको Subscribe कर लीजिएगा ताकि आपको सारे बैंकिंग का जो मटेरियल है आपको उसी चैनल पे मिलता रहे। तो दोस्तों इस वीडियो इतना ही, और आप सभी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा तक शेयर कीजिएगा और अपनी तैयारी को बेहतर तरीके से करते रहिएगा। Thank you, धन्यवाद।